नमस्कार आप देख रहे हैं मीडिया दर्शन और मैं हूँ आपके साथ हंज लितिवारी बीजेपी के प्रदेश अध्याग समराठ चौधरी ने आज जिस तरीके से CM नितिश कुमार पर टिप्री की है उन्होंने कहा है कि कौन है CM नितिश कुमार नितिश कुमार का 25 भी नहीं हुआ होगा जब मेरे पिता देश के लिए लट रहे थे इसे पर पलटवार करते हुए जेडियू के पुर्व MLC सह प्रवक्ता नीरज कुमार ने कहा है कि नितिश कुमार में कभी भी समराठ चौधरी नहीं मिल सकते और रहा बात नितिश कुमार के 25 की तो नितिश कुमार स्वतंतरता सेनानी के बेटा है उसमें कभी समराठ चौधरी नहीं मिल सकते उन्होंने कहा है कि समराठ चौधरी को पगरी बांध लेने से ज्यान नहीं आ जाएगा उन्हें पगरी उतार देना चाहिए वरना नस दब जाएगा उन्होंने इसी तरीके के कई सारे बाते समराठ चौधरी के लिए कहा है उन्होंने कहा है कि रहा बात पिता के देश की सेवा करने की तो उनके पिता क्या करते थे ये बात हमसे ना खुलवाया जाए अगर ये बात में खोल दिया तो साइद उनका इज़त खतम हो जाएगा जातिये जनगर्ना पर भी निरजकुमार ने कहा है कि जातिये जनगर्ना जब शुरू हुई थी तो सभी के रजामंदी से शुरू हुई थी इसमें किसी को कोई एतराज नहीं था बीजेपी जो हिंदुत्व का नारा लगा रही है और ढोंग कर रही है कहीं उनकी सच्चाई ना खूल जाए इसलिए उन लोगों को जातिये जनगर्ना से दिक्कत है अगर उन लोगों को जाती जनगर्णा से इतना ही दिक्कत है तो वो अपने जात का टाइटल क्यों लगाते हैं और फिर भी इस पर एतराज जताते हैं ज़रा सुनिये कि निरज कुमार ने क्या कुछ कहा है प्रिजर्व करते हुए यह कहा है कि आप जो जाती गर्णा है उसकी प्रक्रिया पर रोग लगाईए और इस सम्मंद में अगली तिथी को सुनवाई होगी जाती गर्णा राज्जी सरकार के देश के भीम राव अम्बेद करके बनाए संविधान के तहट यह अधिकार प्राप्त है और इसका एहसास विधान मंदल के तमाम राजनितिक दलों को था सर्वदलिय सहमती कैविनेट की सुकृति और साथी साथ हम लोगों ने जो भी प्रक्रियात्मा काम किया है वो विधी संवत काम किया है मानिय उच्ची में आले के प्रच्छेत्र में लेकिन राजनितिक संदर्म में अगर इसकी कोई आलोचला करेंगे तो मेरा तो सवाल सब्सक्राइब और आदमी की गणना करने से परशानी है और नहीं पिछला बर्ट विवाग का उचित क्या है जब आप गणना ही नहीं करिएगा तो लोगों कुछ जानकारी नहीं मिलेगी तो आप कैसा देश का विकास कर रहा है विश्चु गुरू बनना है अब रधान मं अब अधिकार है मानने उच्छी नहीं आ इस पर जो भी निर्ने लेगा हो मानने होगा लेकिन हमसे अभी संब्सक्राइब काम किया है जिसमें आपके सांथ है जो वो गिरोधी दल थे और उसमैं वो जाती गन्वना के बिशे में आपके समर्थन में थे और आज वो अचानक प्रोफाइल निकाल लिए कि सुची जारी किया उसमें जाती लिखा है देख लिए निकाल के वो दिखाई है आप लोग वीडियो कि देखिए बीजेपी को जातिगर जनगनास तो बहुत परेज है लेकिन डल में ही लिखे हुए है कि सब्राग चोधरी जी कुस्वाहा संजय सब्सक्राइब्र यही है पाखन्ड और भार्स्तिय जन्तापार्टि के प्रदेश सत्यक समराध चोधरी गीन सरकार्ष तैयारी नहीं कि बहुत पिए पगड़ी यह उन प्रभावित हो रहा है तो ऐसी स्थिती में राज सरकार ने सर्वदलिए सहमती लिया था इसका मतलब कि सवराज चोभरी को ज्यान है सजय जासवाल को ज्यान नहीं है अज्यानी बता दिया बता यह तो सुसील मोदी रोज दावा करते हैं थो अगर आपको कुलकोमा हो गया एक आइड डॉप लीजिए गाए आपको मोदिया बीन्द हो गया तो एक आइड डॉप लीजिए गाइशा राजनित का व्यक्ति पर देशनदर सम्राइड चौधरी ने कहा है कि हमारे पीता जब राजनित में थे तो नितीज कुमार का अपने पिता के बारे सेना में कुलासा कर दे, थोड़ा साथ पगड़ी उतर जाए ठोड़ा सबूरी फाली निती ट्सकुमा है कि साइंस को लें पर हैं, महां तो को नहीं लगता है कि घर का कोई प्रवेशों द्वार पर गया होगा विहार कोलेजियों पर जिनेनिंग में पढ़े हैं और नितीश कुमाजी सोतंतता सेनानी के बेटा है और सेना सेना में अपने पिता की उपलब्दी चर्चा करें छड़िये मत्समराच चोगी छड़िये ग आप लोगों ने सुना कि निरज कुमार ने क्या कुछ कहा वो पूर्णरूप से नितीश कुमार के समर्थन करते हुए नजर आये और समराच चौधरी को जम कर सुनाया अब देखना होगा कि इनके बयान पर समराच चौधरी क्या कुछ कहते हैं धन्य बाद ऐसे इन तमाम बड़ी खबरों के लिए जोड़े रहिएगा हमारे साथ